नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका अपियर्स क्लाउड में तो दोस्तो यूक्रेन पर रूस के साथ बढ़ते तनाव के बीच अमेरिका ने अपने परमाड़ु हत्यारों के पिटारे को खोल दिया है और अमेरिका ने यूक्रेन को बचाने के लिए परमाड़ युद्धव्यास को भी सुरू कर दिया है और जो अप्यास अमेरिका ने स्टार्ट किया है उसका नाम है Global Lightning युद्धव्यास और आप लोग इस युद्ध भ्यास को हलके में मत लिजेगा क्योंकि या युद्ध भ्यास बाकी युद्ध भ्यासों से बहुत ही अलग होने वाला है और अमेरिका और रूस के बीच युद्ध अगर होता है तो ये मत समझ लेना की या युद्ध तो अमेरिका और रूस के ब पीच अमेरिकी सैनिक यूक्रेन पहुंच चुके हैं और ये अमेरिकी सैनिक यूक्रेन की सेना को राकेट लांचर की ट्रेनिंग भी दे रहे हैं और दोसों अमेरिकी सैनिक ऐसे समय पर यूक्रेन पहुंचे हैं जब अमेरिकी राष्टपती जो बाइटन ने चेतावनी दी ह कि रूस फरवरी के महीने में यूक्रेन पर कबजा कर सकता है और उधर रूस ने यूक्रेन की सीमा पर एक लाख पचास जार सैन को समयत हजारों की संख्या में मिसाइलों और टैंकों को लेकर तैनात है और खबर ये भी है कि रूस अब बेला रूस के साथ एक बड़े युद अब्यास को अंजाम देगा और अब ऐसे में बड़ी खबर खुद अमेरिका के ट्विटर हैंडल से निकल कर आ रही है कि अमेरिका ने ग्लोबल लाइटनिंग युद अब्यास को भी शुरू कर दिया है वहीं रूस और यूक्रेन में जंग के मंडराते बादलों के बीच अमेरिका ने परमाडू बम गिराने का अब्यास सुरू किया है और अमेरिका के परमाडू हतियारों का जिम्मा समालने वाली स्ट्रेटिक कमांड ने ग्लोबल लाइटनिंग अभ्यास सुरू कर दिया है और इस अभ्यास का मकसद अमेरिकी सैना की परमाड युद की तैयारियों को परखना है और अमेरिका ने यह अभ्यास ऐसे समय पर स्टार्ट किया है जब ब्लैक सी में रूसी नौसेना के युद्ध पोत जोरदार युद्ध अभ्यास भी कर रहे हैं वहीं युक्रेन की सीमा पर रूस ने एक लाग पचास हजार सैनिकों को तैनात कर रखा है वहीं परमाड़ बम गिराने के अभ्यास की अमेरिका ने लंबे समय से युजना बनाई थी लेकिन अब रूस युक्रेन तनाओ के बीच इसके सुरू करने पर विसेशक भी सवाल उठा रहे हैं और अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइटन लगातार चेतावनी दे रहे हैं कि रूस युक्रेन पर हमला कर सकता है और जो बाइटन ने अपने हजारो सैनिकों को भी पूरभी यूरोप में तैनात करने का एलान किया है और इससे पहले अपरेल 2021 में अमेरिका ने अन्तिम बार ग्लोबल लाइटनिंग डिल का आयोजन किया था और अमेरिका के इस ग्लोबल लाइटनिंग युद दभ्यास का सीधा-सीधा मतलब है कि अगर अमेरिका पर परमालु हमला होता है तो कुछ ना कुछ सैनिक इस हमले में जरूर बच जाएंगे और जो सैनिक बच जाएंगे वे दुस्मन देश पर तब तक परमाड़ु हमला करेंगे जब तक कि दुस्मन देश का आखरी इंसान खतम नहीं हो जाता और इसी नई सोच का परिछण इस साल के अभ्यास में अमेर में हो चुकी हैं और दोनों खे में खुले तोर पर जंग की तयारी कर रहे हैं अब आप लोगों का क्या कहना है रूस और यूक्रेन के तनाव पर कमेंट में जरू बताएं और वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाले बटन को दबाना ना भ क्या म सब्सक्राइब कराओ।